हेलो फ्रेंज वेल्कम बैक टू रानिस कीचर आज हम आपके लिए सिंपल टेस्टी और हेल्डी ब्रेक्फस्ट की रेसिपी लेके आएगा है जो बनाना बहुत ही असान है पोहा की रेसिपी उसको बनाने के लिए किन-किन इंगिरियंस की जरुवत है आईए हम देख लेते है यह हमने पोहा लिया है तीन कप मार्केट में बहुत ही असानी से अवेलेबल होता है यह मुंफली एक प्याली चॉप्ट एक प्याज आलू दो कटे हुए स्मॉल साइज़ेज में कटा हरा धनिया यह करे लिप्स 15-20 पत्ते एक नीबू हाफ इस्पून हल्ली पावडर तीन हरी मिर्ची जिसको हमने हाफ काट लिया है हाफ इस्पून सरसू आप इसकी जगराई भी यूज कर सकते हैं यह वन इस्पून शकर और हाफ इस्पून नमर फोर इस्पून आयम और यह गानिशिंग के लिए सेव लिया है अब पोहे में हम पानी डालेंगे भरके पोहे से ऊपर तर एक चम्मस से इसको ऐसे हम इसको धूल रहा है अब यह दूसरा बाउल लेंगे इसमें हमने स्टेनर लगा लिया है अब इसको हम छान लेंगे अब इसको इसके पानी को हम फेक देंगे और 15 से 20 मिनट तर इसको हम रिस्ट होने देंगे ताकि पोहा फूल जाए और साफ्ट हो जाए हलका से गैस आन करके हमने कडाई चड़ा लिया है इसमें दो इस्पून टेल आइड किया है तेल गर्म हो गया अब मूंफली हम डाल देंगे अब इसको हम भूनेंगे मूंफली हमारा गोल्डेन ब्राउन हो गया है अब हम चम्मश दूसरा लेंगे अब इसको हम बाउल में निकाल के रख लेते हैं इसी कड़ाई में हम दो इस्पून और हम पोर इस्पून ओयल लिये थे अड़ कर लेते हैं इसमें यह सर्सू के दाने गया है सर्सू थोड़ा चटक जा अब सर्सू चटकने लगा है अब इसमें हम डालेंगे हरी मिर्ची और यह करी पत्ता गया है अब ठर्टी से पेटाप लेए अब इसमें गया चाउप प्यास प्यास को भी लाइज गोल्डेन होने पर प्राइज करते हैं प्यास लाइज गोल्डेन हो गया है अब इसमें हम डालेंगे हल्डी इसको यह गया आलू अब इसको हम 1-2 मिनट तक भून लेगा है ताकि हल्डी का कच्छा पन निकल गया है कच्चापन निकल जाए एक से दू मिनाट तक हम इसको भून ले हैं हंदी का कच्चापन खतम हो गया है अब इसमें हम एक ही साथ आड़ करेंगे वन इस्पून शकर और हाफ इस्पून नमक नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से आड़ कर लें फिर एक मिनाट इसको मिक्स कर करते हैं ताकि शकर मेल्ड हो जाए अच्छे से अब पोहे को देखिए यह हम चम्मा से दो से तीन बाद इसको देखिए कितना खिला खिला पोहा एकदम एक दूसरे से से प्रेट है बिल्कुल चावल की तरह अब इसको हम डाल लेते हैं गैस की फ्लेम को स्लो कर देंगे कि अब इसमें गया हरा धनिया अब इसको मिक्स कर लेते हैं कि मिक्स कर लिया है देखिए कि इतना अच्छा कलर खिला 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 सारा अब यह निवू हमने एक लिया था अब इसको हाथों से ऐसे बीज उपर रह जाएगा नी चोड़ लेंगे और हाफ हमने गानिशिंग के लिए रख दिया है गानिशिंग के टाइम भी है अब इसको फिर से एक बार मिक्स कर लेते हैं अब धक्कन लगाके इसको तीन से चार मिनद तक ऐसी लो फ्लेम पर छोड़ देते हैं दोस्तों आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें तक हमारे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आ सके अब वीडियो को लाइक शेयर करें यह हमारा पोह तैयार हो गया है 3-4 मिनट हो गया है अब गैस की फ्लेम को आफ कर देते हैं यह एक जिसमें पुगा हमने निकाल लिया है अब हम मुंफली ऊपर से सव करेंगे क्योंकि उसकी अंदर डाल देने से उसकी क्रंचिनिस खतम हो जाता है तो इसलिए सव करने के टाइम ही आप मुंफली डाले जब भी आपको खाना हो यह गया इस पर आलू सेव यह रधनिया यह एक नीबू इस रेसिपी को आप घर पे ज़रूर ट्राइ करें और यह रेसिपी कैसी लगी हमको कमेंट सेक्षन में ज़रूर बताएं क्योंकि आपका कमेंट पढ़ना मुझे बहुत ही अच्छा लगता है फिर एक और सिंपल टेंस्टी और हेल्दी रेसिपी के साथ मिलते हैं थैंक्य कि झाल Pacific साथ के सस्टी दिलिता हैं तो कि एक्याय ऑ भागता हैं से का वगता मुझे रेस पिंदवदी और सिंपल सेел ज़रूर रेसिपी के से लगки हूँ मैं फिता हैं फिर सेट कि आताज के दिक कंब आप कर दिंगनेसं कि एम यह कौ